हाई गाईज वेलकम बेक टो माई चैनल मिस्टर मिसी जंदा तो टाइटल देखके आपको पता चाली गया होगा के हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं जी हाँ गाईज आज मैं आपके साथ शेर करने वाले हूँ 10 Most Expensive Makeup Products जो मेरे पास हैं ये हैं वर्थ बाइंग परड़क्ट्स जिनको यूज करना मुझे बहुत अच्छा लगता है और ये परड़क्ट्स मेरी स्किन को बहुत अच्छे से समझते हैं मेरी स्किन को बहुत प्यार करते हैं और मेरी स्किन पर कोई भी पिमपल नहीं आने देते तो चलिए गाइस मैं आपको मिलवाती हूँ ये नन्ने नन्ने प्यारे प्यारे प्रड़क्ट के साथ जो के मुझे बहुत पसंद है और उमीद है आपको भी बहुत अच्छे लगेंगे सबसे पहले मैं मिलवाती हूँ आपको मेरे फेवरेट बॉबी ब्राउन के आईशेडो पैलेट के साथ और गाइस इस प्यारे से पैलेट का है ये बॉक्स और इस पैलेट का जो नाम है वो है बॉबी ब्राउन लव इन दी आफ्टरनोन आईशेडो पैलेट देखिए कितनी प्यारी लुक है इस पैलेट की और ये हैं शेड्स यहां पे हैं मिरर और इस पैलेट का जो प्राइस है वो है 3500 और इसके बाद आते हैं नेक्स्ट परड़क्त पर और इसके बाद बारी आती है बॉबी ब्राउन स्के नरिशिंग ग्लो फांडेशन की जो कि मैंने एरपोर्ट से लिया था इंडिया में अभी तक अभिलेबल नहीं है और इसका प्राइस है वो है 6700 ये है इसका बॉक् गाइस इतना अच्छा फांडेशन मैंने अपनी लाइफ में कभी यूज नहीं किया ये वर्थवाइंग परड़क्त है और उसके बाद है मेरे पास मैक का प्राइमर जो कि है 50 ml कॉइंटिटी में और इसका जो शेड है मेरे पास वो है रेडियन येलो और इसका प्राइस है 3400 गाइस बहुत ही अच्छा प्राइमर है दुनिया के सभी प्राइमर इस प्राइमर के आगे फेल है 50 ml की कॉइंटिटी 3400 प्राइस सिर्फ एक ड्रॉप यूज करना है आपको आपको पता ही है प्राइमर का सिर्फ एक ड्रॉप लगता है हमारे पूरे फेस पर अगर आप आपको मेकप नहीं करना तो आप इसका एक ड्रॉप अपने फेस पर यूज कीजिए और कहीं भी चले जाए इतना ग्लोइंग स्किन यह आपको देगा उसके बाद है गाइस कलरवार का हाइड्रा वाइट इंटेंस वाइटनिंग हाइड्रेटिंग एंटी स्पोट सीरूम जो बहुत ही अच्छा वर्क करती है चोटू सी बाटल है आपको 890 रुपीज खर्च करने है इसके ओपर 10 ml की क्वांटिटी है 10 ml यूज करते करते ही आपको इसका रिजल्ट पता चल जाएगा आपको पता चल जाएगा कि यह कितना अच्छा वर्क करती है और गाइस ऑल स्किन से आपकी स्किन बहुत ही स्मूध दिखेगी बहुत फ्रेश दिखेगी और जो आपकी स्किन की क्लेर्टी है वो डे बाइडे इंप्रूव होगी और इसी के साथ बढ़ते हैं अपने पांच में परड़क्ट की तरफ जो कि है सफोरा का लिप बाम जिसका शेड है युनीक पिंक बिल्कुल नैचुरल पिंक शेड देता है यह हमारे लिप्स पर यकीन मानिये दुनिया का कोई भी लिप वाम यूज कर लो इससे बैटर आपको नहीं मिले चलिए गाइस इसका हैं यह रिखे गाइस यह है इसका कलर हलका सा पिंक कलर है क्योंकि गाइस यह है एक कलर तो इसलिए यह देती है हलका सा पिंक शेड जो के बहुत ही नैचुरल दिखता है और गाइस जो इसकी खुश्बू है न वो पूरा दिन आपको फ्रेश फील करवाती है पूरा दिन और गाइस इसका जो प्राइस है वो है 1200 वैसे तो 1200 बहुत बड़ी अमांट नहीं लेकिन अगर देखा जाए तो लिप बाम तो 100-800 में भी आ जाती है उस हिसाब से अगर हम देखे तो 1200 रप्या एक लिप बाम के लिए पे करना थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है हमें लेकिन गाइस आम डैम शूर अगर आपने एक बार ये लिप बाम यूज कर लिया तो आप कोई की भी लिप बाम यूज नहीं कर पाओगे गाइस आपको भी मेरी तरह इसकी अडिक्शन हो जाएगी इसके बाद बात करते हैं गाइस इस टील और की ये लिप स्टिक की गाइस इस लिप स्टिक का जो मैंने शेड लिया है वो है प्यॉर कलर लव 270 इसका है नमबर और इसक मैट के लिप शेड बहुत जादा हो गए थे इसलिए मैंने ये थोड़ा सा ग्लॉसी लिप स्टिक ट्राइग किया क्यूंकि आज कल है मैट का ट्रेंड तो मैट वाले लिप स्टिक यूज करकर के मैं हो चुकी थी बोर्ट तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ डिफ्रेंट ट्र नाइन्टीन फिफ्टी उननी सो पचास रुपई इसका प्राइज है यहां पे आप देख सकते हैं यह है इस लिप स्टिक का कलर बहुत ही डिफ्रेंट सी लुक हैस्स लिपस्टिक की मुझे तो बहुत प्यारी लगी प्राइज थोड़ा सा ज्यादा है नाइन प्राइज जैसे कि आप देख पा रहे है यह है मैक का प्राइम फिक्स पिंक लाइट बहुत अच्छा है बहुत यूजफुल है 100 ml की बॉटल है और इसका प्राइस जो है वो है 1900 100 ml की बॉटल 1900 में आपको मिल जाएगी गाइज आप इसे as a primer भी यूज़ कर सकते हो और as a makeup fixer भी इसलिए चूज़ किया क्योंकि पिंक लाइट जो है यह देता है काफी नैच्रल सा लुक गाइज अगर आप कहीं जा रहे हैं और आपका मेक अप करने का बिल्कुल भी मन नहीं है तो आप इसे ट्राइग करें इसे अपने फेस पे अप्लाई करें और आप ऐसे ही चले लेकिन जो ब्रैंड है वो है डिफ्रेंट तो चलिए गाइस बात करते हैं नेक्स्ट पॉड़क्ट की नेक्स्ट है यह स्मेश बॉक्स का फोटो फिनिश प्राइमर वाटर अगेन इसे भी आप ऐस प्राइमर भी यूज़ कर सकते हो और ऐस सेटिंग सप्रे भी यूज़ क बहुत ही प्यारा लोग होता है बहुत ही डिफ्रेंट लोग होता है बहुत ही ड्यूई लूग होता है है शे игр हो और जैनल इतना फेप्रेट हो चका है ना मैं हमेशन अपने सब्सक्राइब में रखती हूं जब भी मेरा मन करता है मैं इसकी 3-4 पर अपने फेस पर करती हूं और इतना फ्रेश फील और जो आपका मेकप होता है बहुत पहले से किया हुआ उसे भी यह दुबारा से इतना फ्रेश लुक दे देता है ऐसा लगता है अभी आप मेकप करके आए हो 116 ml की यह यह देखिए गाईज यह हाइलाइटर आपको बहुत ही नैचरल लुक देता है आपके मेकप को चार चांद लगा देता है और जैसे कि मैंने आपको दिखाया हाइली पिगमेंटेड परड़क्ट है यह और अगर आपने मेकप कर लिया और हाइलाइटर नहीं लगाया तो आ 1850 रुपीज इसका जो मैंने शेड लिया है वो है ग्लोबल ग्लो और इसमें आते हैं टोटल फाइव शेड्स थोड़ा कॉस्टली तो है लेकिन वर्थ वाइंग परड़क्ट है ये और यह है हमारा लास्ट परड़क्ट जो के है क्लीनिक का हाई इंपेक्ट मस्कारा गाइज सेवन एमल कॉंटिटी है और प्राइज है 2200 गाइज ये कलीनिक का मस्कारा आपकी आइलाशेस को इतना अच्छा लुक देता है इतना हैवी वॉल्यम देता है ऐसा लगता है आपने फेक आइलाशेस पहनी हो गाइज ये तो थे मेरे 10 मॉस्ट एक्सपेंसिव परड़क्ट नहीं है यह है वह मॉस्ट एक्सपेंसिव परड़क्स जो मैं यूज करती हूं और इसके इलावा वी मेरे पास काफी सारे एक्सपेंसिव परड़क्ट्ट हैं लेकिन आज मुझे सिर्फ 10 परड़क्स आपको शो करने थे इसलिए मैंने यह चूज कि लेकिन गाइज अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो मैं एसी और भी वीडियो आपके लिए जरूर बनाऊंगी और गाइस मैं सोच रही हूं कि इसके बाद मैं 10 चीप पर भी एक वीडियो बनाऊं ताकि मेरे जो फ्रेंड्स यह बड़क्ट बाइन कर सकते उनको इजी हो जाए अच्छा स लाइक जरूर कर दिया करो अगर आपको और भी अच्छे मेरे चैनल पर वीडियो देखने हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो और उसी के साथ आप बैल बटन को भी दबा सकते हो ताकि आपको टाइम टू टू टाइम अच्छे वीडियो के नॉटिफिकेश लेकिन सिर्फ ये बबी ब्राउन का foundation नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने आपको बताया कि इंडिया में अभी तक शायद ये अभी लेबल नहीं है क्योंकि मैंने काफी साइट्स पर चेक किया काफी एप्स पर चेक किया मुझे ये नहीं दिखा और अगर आपको ये चाहिए तो आप international sites पे देख सकते हैं, वहाँ पे आपको easily मिल जाएगा, guys आपको ये वीडियो कैसी लगी, comment section में जरूर बताना, और मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए, bye bye, take care,